एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हो तो यहाँ पे अगर आपका प्रोटेक्शन ऑन पॉपअप आ जाएगा तो आपको पता चल जाएगा भाई हाँ बैटरी लो है मुझे कि भाई यहाँ पे ऑडियो रिकॉर्ड नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे इनकॉग्निटो देखोगे नया लुक आपको देखने को मिल रहा है जहाँ पे ऑन this day यानी देखने को मिलता है एंटी फ्रॉड प्रोटेक्शन, जो कि मैंने कल वाले वीडियो में भी बताया था, तो ऐड कर दिया गया है। जहाँ पे आप देखोगे फोर पॉइंट नाइन जी मेरा फ्री है out of eight plus three G में से। आपको पूरे ऑप्शन मिल जाते हैं जो भी आपके फ़ोन के अंदर Widgets वाले एप्लीकेशन अवेलेबल है। Hello everyone, I am M K और आज इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ टॉप ऐसे अपकमिंग इंटरेस्टिंग फीचर्स जो कि आपको आगे चल के देखने को मिलने वाले हैं और अभी चाहो तो आप इसे कुछ कुछ डिवाइसेज के अंदर एक्टिवेट भी कर पाओगे। मैंने वन डे पहले ही आपको एक वीडियो बना के दिया था जिसमें बताया था कि आने वाले 13.5 के अंदर आपको 25 प्लस नए फीचर्स देखने को मिलेंगे। आपने नहीं चेकआउट किया तो चेक कर लेना, लेकिन वहाँ पे बस मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दिखाया था। लेकिन आज मैं आपको वहाँ पे दिखाऊंगा कि ये कैसे आपके फ़ोन के अंदर काम करेगा, क्योंकि उन सभी फीचर्स को मैंने यहाँ पे जो कर रखा है एक्टिवेट। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि भाई क्या कुछ यहाँ पे हमें इस बार नया देखने को मिलता है 14 के तरफ से और ये किस तरीके से काम करेगा वो भी पता चलेगा। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, ताकि इस तरह का इंटरेस्टिंग अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। आपको तो ये पता ही होगा कि जब भी कुछ आना होता है, लॉन्च होना होता है, तो उसके कुछ लीक्स इन्फॉर्मेशन निकल के सामने आते हैं जो कि आगे चल के बिल्कुल ही जो रियल होते हैं। और अभी MIUI 14 से रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन निकल के आया है जो कि Xiaomi UI की तरफ से जो ये शेयर किया गया है, जिसमें आप यहाँ पे देखोगे कोडिंग जिसमें पता चला है कि हमारा जो इंटरनली 14 के ऊपर है जो काम चालू हो चुका है। और कुछ लोगों का ये भी मानना है ना कि 13.5 को स्किप कर दिया जाएगा, वो हमें देखने को नहीं मिलेगा और डायरेक्ट 13 के बाद हमें 14 देखने को मिलेगा। और इसके कुछ इंटरनल टेस्टिंग वाले जो फीचर्स है वो भी सामने निकल के आ चुके हैं जो कि आज मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। लेकिन वन डे पहले मैंने आपको एक वीडियो प्रोवाइड किया था 13.5 के 25 प्लस नए फीचर्स के बारे में, जो कि आपने चेक कर लिया तो काफ़ी अच्छी बात है। अगर नहीं चेक किया तो don't worry, मैं आपको यहाँ पे उनमें से कई सारे फीचर्स आपको है जो दिखाने वाला हूँ, जो कि कैसे काम करते हैं उसे मैंने अभी पर्सनली एक्टिवेट कर रखा है। तो चलिए स्विच करते हैं अपने फ़ोन के ऊपर, देखते हैं कि वो कौन कौन से फीचर्स है और किस तरीके से ये काम करेंगे। तो अभी मेरे पास है Mi 11X और इसमें मैंने चाइना का रोम डाल रखा है और इंटरनल टेस्टिंग वाले रोम में जब भी कुछ नया अपडेट आता है ना तो वो हमें दिखाई दे देता है, क्योंकि वो पहले टेस्ट होता है फिर स्टेबल होता है, तब जाके हमें काफ़ी लंबे टाइम के बाद देखने को मिलता है। तो सबसे पहले चेंज की बात करें ना तो यहाँ पे आप पहले नोटिस करते हुए कि जब भी हमें जो फ्री मेमोरी देखने को मिलता था, यानी जो हमारा मेमोरी एक्सटेंशन था वो सिर्फ सेटिंग में शो होता था, बट यहाँ पे आपको रिसेंट में नज़र नहीं आता था। बट अब ये फाइनली ऑप्शन ऐड कर दिया गया है। जहाँ पे आप देखो ये फोर पॉइंट नाइन जी बी मेरा फ्री है out of eight plus three G B में से, यानी जो 8 है हमारा मेन फ़ोन का एक्चुअल रैम है और 3 जो हमारा एक्स्ट्रा रैम देखने को मिलता है फीचर जिसे हम ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं वो देखने को मिल रहा है। तो ये पहले हमें रिसेंट में नज़र नहीं आता था, जबकि अलग स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिलता था।
तो Xiaomi ने इसे ऐड कर दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा यहाँ पे काम किया गया है, जिससे एक्चुअली में पता चल पाता है कि हाँ भाई कितना फ्री है और वो दिख रहा है या नहीं। क्योंकि पहले इससे डाउट भी रहता था कि भाई नाम का दे रखा है, काम भी करता है या फिर नहीं करता। तो ये चीज़ अब यहाँ पे इम्प्रूव हो चुकी है। इसके साथ साथ आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा इसके Widgets के अंदर, जिसका पूरा का पूरा लुक यहाँ पे अब बदल दिया गया और काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स भी ऐड किए गए हैं। जैसे कि होम स्क्रीन पे हम अगर Widgets को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको रिकमेंडेशन और कैटेगरी का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। और कुछ टाइम पहले एक फीचर्स आया था जहाँ पे एक आइकन नज़र आता था जिस पर टैप करने पे जितने भी एप्लीकेशन Widgets को सपोर्ट करते हैं उनकी लिस्ट नज़र आते थे। बट अब यहाँ पे एक सर्च बार प्रोवाइड कर दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे कई सारे Widgets आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि आप यहाँ पे यूज़ कर पाओगे। तो ऐसे में अगर आपको यहाँ पे फाइंड करने में दिक्कत हो रहा है तो डायरेक्टली आप सर्च पे आके उस Widgets का नाम डाल सकते हो और वो आपके सामने आ जाएगा। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे क्लॉक डाल देता हूँ सी एल ओ सी के और सर्च कर दूँ ना तो क्लॉक से रिलेटेड जितने भी Widgets हैं ना वो आपके सामने आ जाएंगे। तो ये फाइंड करने का एक काफ़ी अच्छा बेहतरीन तरीका ऐड किया गया है हमारे Widgets के अंदर। साथ ही साथ यहाँ पे आपको रिकमेंडेशन जो देखने को मिलता है, इसमें कुछ लेटेस्ट और पॉपुलर Widgets आपको नज़र आते हैं। बाकी आप यहाँ पे कैटेगरी में जाके हर एक एप्लीकेशन के Widgets को यहाँ पे ब्राउज करके मैनुअली आप सेलेक्ट करके इंस्टॉल कर सकते हो, यानी अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि Security ऐप से रिलेटेड कई सारे Widgets आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। यहाँ पे कैलेंडर से रिलेटेड आपको Widgets देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे वेदर से रिलेटेड आपको कई सारे Widgets देखने को मिल जाते हैं। और फिर बाकी अदर यहाँ पे ए से रिलेटेड है, क्लॉक से रिलेटेड है। तो ऐसे अलग अलग आपको चीज़ें यहाँ पे दिखाई देगी, जहाँ पे आप ऑल पे टैप करके Widgets के ऑप्शन में जा सकते हो और वहाँ पे जितने भी Widgets है उसे वन टाइम में यहाँ पे चेक कर सकते हो और जो अच्छा लगे उसे आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन यहाँ पे जो अब ऐड कर दिया गया है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे साइड में आते हैं जो कि हमारा ऐप वेल्ट है, यहाँ पे भी काफ़ी कुछ इंप्रूव किया गया है। जैसे कि आपको यहाँ पे फर्स्ट देखने को मिल रहा है यहाँ पे डैशबोर्ड, उसके बाद यहाँ पे बाकी अदर आपको Widgets देखने को मिल रहा है। तो अगर हम इसके किसी भी Widgets के ऊपर जैसे हमें चेंज करना है उसके ऊपर अगर हम लॉन्ग प्रेस करते हैं तो अब आपको यहाँ पे तीन नए ऑप्शन देखने को मिलते हैं। पहला आपको एडिट का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिस पे क्लिक करते हैं जो भी आप यूज करो उसके सेक्शन में चला जाएगा ताकि आप उसे एडिट कर पाओ। दूसरा आपको देखने को मिल जाता है रिमूव, और बीच में आपको दिखाई देता है स्विच का, यानी स्विच का मतलब है कि आपको जो Widgets अप्लाई है उसे हटा के किसी और को लगाना है और आप चाहते हो भाई बार बार मुझे इधर से उधर सेटिंग एडजस्ट ना करना पड़े, डायरेक्ट वो हटे और दूसरा आ जाए, तो ये स्विच का ऑप्शन आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। जहाँ पे आपको पूरे ऑप्शन मिल जाते हैं जो भी आपके फ़ोन के अंदर Widgets वाले एप्लीकेशन अवेलेबल है उनका, जैसे कि all category, sticker, fun, health, clock, calendar, weather वगैरह। तो आपको ऑल चाहिए तो ऑल पे रखो, अदरवाइज किसी एक को पिक कर सकते हो। जैसे कि मैं अगर यहाँ पे हेल्थ पे कर लेता हूँ तो यहाँ पे हेल्थ वाले Widgets नज़र आ जाएंगे। आप चाहते हो कि इसके अंदर भी आप थीम वाला चीज़ डालो, जैसे कि कलरफुल आप रखना चाहते हो, तो यहाँ से आप किसी एक सिंगल कलर को पिक कर सकते हो और बाकी को रिमूव कर सकते हो। तो जैसे कि मैं यहाँ पे डालूंगा अगर रेड, तो यहाँ पे हेल्थ ऐप के अंदर अगर कोई रेड वाला Widgets होगा तो वो नज़र आएगा, अदरवाइज रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं ऑल पे कर दूंगा तो जितने रेड टाइप के Widgets होंगे ना वो आपके सामने आ जाएंगे। तो इस तरीके से थीमिंग वाला ऑप्शन दे दिया गया है, जहाँ पे आप ऑल या फिर सिंगल कलर भी जो एडजस्ट कर सकते हो, जो कि एक काफ़ी अच्छा और ब्यूटीफुल ऑप्शन यहाँ पे आपको जो देखने को मिलता है, जो कि स्विच पे आपको नज़र आता है।
साथ ही साथ यहाँ पे अगर हम प्लस पे टैप करते हैं तो यहाँ पे फिर से रिकमेंडेड और कैटेगरी तो मिलता ही मिलता है, लेकिन यहाँ पे आप देखो क्लॉक के अंदर भी एक आपको वेदर का ऑप्शन दिखाई देता है, यानी क्लॉक प्लस वेदर का ये आपको दिखाई देता है Widgets, जो कि नया दिखाई देगा। और जब भी आप कोई भी Widgets यहाँ पे अप्लाई करोगे ना होम स्क्रीन पे कुछ इस तरीके से, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, कोई एक अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे आपको एक पॉपअप उसका है जो आइकन दिखाई देते रहता है कुछ देर तक, जब तक कि आप उसे सक्सेसफुली जो सेट ना कर दो, ताकि आप अगर और ऐड करना चाहते हो तो आप और भी ऐड कर सकते हो, या फिर उसे बैक करके बाय डिफ़ॉल्ट पे है जो आप आ सकते हो। जैसे कि मैं अभी आपको यहाँ पे फिर से ऐड करके दिखाता हूँ, तो आप देखो यहाँ पे वेदर का जो शॉर्टकट यहाँ पे अभी दिखाई दे रहा है, पूरा Widgets हमारा क्लोज नहीं हुआ है, जबकि यहाँ पे उसका Widgets अप्लाई हो चुका है। तो आप यहाँ पे फिर से टाइप करके और भी ऐड कर सकते हो, बार बार आपको री ओपन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये भी काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट है जो किया गया है। इसके बाद आपको चेंज देखने को मिलता है वो है हमारे Security के अंदर। अगर हम यहाँ पे सेटिंग के अंदर जाते हैं, उसके बाद यहाँ पे आप Security के ऊपर इन करोगे तो यहाँ पे प्राइवेसी को और ज़्यादा बेटर और स्ट्रॉन्ग किया गया है, जहाँ पे आपको देखने को मिलता है एंटी फ्रॉड प्रोटेक्शन, जो कि मैंने कल वाले वीडियो में भी बताया था, जो कि 13.5 के 25 वाले फीचर्स के वीडियो थे। बस उसमें मैंने स्क्रीनशॉट शेयर किया था और कुछ गाइड, बट यहाँ पे मैं रियली में आपको सब कुछ दिखा रहा हूँ फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करके। जैसे कि यहाँ पे कॉल से रिलेटेड है, कई बार अनवांटेड कॉल वगैरह आते हैं, स्पैमिंग कॉल आते हैं, तो ये उसे डिटेक्ट करेगा और उसे काफ़ी हद तक रिड्यूस करेगा ताकि आपको डिस्टर्बेंस ना हो। जहाँ पे प्रोटेक्शन वाला भी ऑप्शन आपको मिलता है कॉलिंग से रिलेटेड, और सेम वही चीज़ आपको मैसेज से भी रिलेटेड मिलता है ताकि फेक और स्पैम वाले मैसेज आपको ना मिले, और मिले तो ये बता देगा भाई ये स्पैमिंग वाला है। अनदर आपको मिलता है ऐप से रिलेटेड। कई बार हम अलग अलग एप्लीकेशन एपीके डालते रहते हैं हमारे फ़ोन के अंदर, कोई भाई इफेक्टेड रहता है जो कि हमारे फ़ोन का डेटा चोरी करता है या फिर फ़ोन के अंदर का कुछ गलत इफेक्ट डालता है, तो उसे ये डिटेक्ट करेगा और आपको इन्फॉर्मेशन देगा कि भाई ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन के लिए सही नहीं होने वाला, तो आप उसे हटा सकते हो। तो ये भी काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन यहाँ पे ऐड किया गया है, जहाँ पर आप इनके प्रोटेक्शन को ऑन रखो ताकि आपका फ़ोन और थोड़ा ज़्यादा सिक्योर रह सके। अनदर आता है हमारा वेब ब्राउजिंग वाला Security, यानी आप कोई भी वेब ब्राउजर यूज कर रहे हो, वहाँ पे कोई भी ऐसे साइट रहते हैं जिनमें काफ़ी ज़्यादा मालवेयर्स रहते हैं या फिर हैकिंग वाले कुछ कुछ चीज़ें रहते हैं जो कि आपके फ़ोन का डेटा लेके जा सकते हैं, आपके फ़ोन के अंदर वायरस घुसा सकते हैं, तो उसे भी ये डिटेक्ट करेगा और आपको वार्निंग देगा कि भाई ये साइट मत यूज करो। तो ये भी चीज़ काफ़ी अच्छा यहाँ पे इंप्रूवमेंट किया गया है, जो कि ये ऐड हो चुका है एंटी फ्रॉड प्रोटेक्शन के नाम से, और उम्मीद करते हैं कि आगे चल के ये और बेटर होए और, और अच्छे तरीके से काम करें। इसके अलावा आपको एक और इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है Gallery के अंदर, जहाँ पे हम अगर Gallery पे आते हैं तो आपको यहाँ पे मिल जाता है जो कि हमारा फोटो है, उसके बाद यहाँ पे एल्बम है और रिकमेंडेशन, जहाँ पे आप देखोगे नया लुक आपको देखने को मिल रहा है, जहाँ पे ऑन this day यानी आज के दिन में जो भी फोटोज वगैरह आप क्लिक करोगे वो सारी चीज़ें आपको है जो यहाँ पे देखने को मिलेगी, जो कि भाई देखने में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अच्छा दिखाई देता है और Widgets के अंदर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इंप्रूवमेंट है जो कर दिया गया है, जो कि आपको Gallery और होम स्क्रीन वगैरह पे देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे आपको एक और देखने को मिलता है मेमोरी वगैरह क्रिएट करने का ऑप्शन, जहाँ पे आप स्टार्ट पे क्लिक करके कुछ फोटो वगैरह आप क्लिक करते हो ना, तो वहाँ पे आप मेमोरी के रूप में जो एडजस्ट कर सकते हो, ऐड कर सकते हो।
और कुछ यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा फीचर्स भी देखने को मिलते हैं, जो कि पहले हम यहाँ पे ट्रिपल नाइन में नजर आते थे, उसे कुछ इस तरीके से Widgets के रूप में दे दिया गया है, जहाँ पे आपको क्लिप, कटआउट और वीडियो एडिटर, आईडी, आर्ट वगैरह देखने को मिलता है। तो इसको नया डिजाइन दिया गया है जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और एक काफ़ी प्रीमियम टाइप का फील देता है आपके Gallery के अंदर, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही लगा। कुछ दिन पहले मैंने आपको एक और चीज़ बताया था कि जब भी आप कोई वीडियो को एडिट करते आते हो ना, तो वहाँ पे एक प्रो का फीचर्स देखने को मिलता है, तो वो भी चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। साथ ही साथ कोई भी एप्लीकेशन आप जब फर्स्ट टाइम ओपन करते हो जो कि आपका जीपीएस वगैरह डिटेक्ट करता है, तो वहाँ पे आप परमिशन सेट कर सकते हो कि एक्यूरेट जीपीएस का लोकेशन चाहिए या फिर आपका जो फेक लोकेशन चाहिए ओवरऑल का, जो कि यहाँ पे दिखाई देता है। तो ये भी चीज़ें और ज़्यादा यहाँ पे ऑप्टिमाइज किया गया और इम्प्रूव किया गया है। साथ ही साथ कुछ कुछ चीज़ों में परमिशन से रिलेटेड भी चेंज किया गया है, जैसे कि आप कोई भी चीज़ों को डाउनलोड करते हो तो वहाँ पे पहले ही आपसे पूछ लिया जाएगा कि आप कोई भी चीज़ डाउनलोड करना चाहते हो तो मोबाइल डेटा से या फिर वाईफाई से। ऐसे में आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको वाईफाई चाहिए या फिर मोबाइल डेटा, जैसे कि यहाँ पे आपको साइन दिखाई दे रहा है जो कि मैंने कल के वीडियो में बताया था। तो इस तरीके से आप उसे एक्सेप्ट कर सकते हो और एग्री पे क्लिक कर सकते हो ताकि आपका मोबाइल डेटा खराब ना हो और जो भी काम हो, जो भी डाउनलोडिंग वगैरह हो, अपलोडिंग वगैरह हो, वो आपके वाईफाई से हो। साथ ही साथ यहाँ पे आपको फ़ोन के अंदर एक इनकॉग्निटो मोड देखने को मिलता है, जिसको ऑन कर देने के बाद आप फ़ोन में कुछ भी चीज़ें करोगे ना वो रिकॉर्ड नहीं होगी और आप वो सारी चीज़ें सिक्योर रहेगी। और वैसे में कोई भी आपके फ़ोन का माइक वगैरह यूज करना चाहता है ना तो वो काम नहीं करेगा। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन करके यहाँ पे एक पॉपअप दिखाई देगा आपको, जैसे मैं ऑन करूँगा कि भाई यहाँ पे ऑडियो रिकॉर्ड नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे इनकॉग्निटो मोड यहाँ पे फिलहाल ऑन है। तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग तो काम करेगा बट ऑडियो यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं हो पाएगा। तो ये भी यहाँ पे सेफ्टी एंड Security का एक नया फीचर से जो दिया गया है, जो कि आप यहाँ पे अपने स्टेटस बार से इसे ऑन एंड ऑफ कर पाओगे। साथ ही साथ कुछ और इंटरेस्टिंग आपको फीचर्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि मैं Gallery के अंदर आता हूँ, टूल बॉक्स को इनेबल करता हूँ तो यहाँ पे बैकग्राउंड म्यूजिक प्लेयर का आपको ऑप्शन दिखाई देता है और बाकी ये सारे ऑप्शन तो आपको पता ही है। इस पर जैसे मैं क्लिक करूँगा ना, इसका डिफॉल्ट म्यूजिक प्लेयर यहाँ पे सामने आ जाएगा। और अगर मैं यहाँ पे इसे क्लोज भी कर देता हूँ ना, तो यहाँ पे आपको एक पॉपअप के रूप में स्क्रीन दिखाई देगा जहाँ से आप अपने म्यूजिक वगैरह को कंट्रोल कर सकते हो। और ये काफ़ी बेहतरीन फीचर्स लगा है जो कि उनके काफ़ी काम आने वाला है जो कि म्यूजिक वगैरह ज़्यादा यूज करते हैं। और क्लॉक के अंदर भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे चेंज किया गया है, जहाँ पे पूरा यूआई फिर से रीडिजाइन किया गया है, जहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके से आपको फॉर्मेट लुक देखने को मिल रहा है, अलार्म का, क्लॉक का, जहाँ पे यहाँ पे टाइम एंड डेट और बाकी अलग चीज़ें दिखाई दे रही है। और हर एक टाइमिंग के साथ आपको यहाँ पे क्लॉक भी दिखाई दे रहा होगा, स्टॉप वॉच और यहाँ पे टाइमर वगैरह, जो कि काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे अब काम करने लग गया है। अनदर यहाँ पे छोटा सा इंप्रूवमेंट किया गया है ऐप्स इंस्टॉलेशन से रिलेटेड। जब भी आप आके यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हो तो यहाँ पे अगर आपका प्रोटेक्शन ऑन रहेगा तो उसे वो रीड करता है कि भाई वो आपका ऐप सिक्योर है या नहीं और इसे परमिशन देना चाहिए या नहीं। ये चीज़ तो आपको दिखाई देता ही है। साथ साथ इंस्टॉल के साथ यहाँ पे पहले कैंसिल आता था, अब आपको यहाँ पे डायरेक्ट एग्जिट का है जो बटन देखने को मिलेगा, जिस पर क्लिक करके आप उसे एग्जिट है जो यहाँ पे कर सकते हो। और अगर कोई भी Notification अगर आपका अपेयर रहता है उसके ऊपर अगर आप लॉन्ग प्रेस करते हो तो यहाँ पे भी थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपको थोड़ा डिफरेंट अब देखने को मिलता है, जो कि एक अनइम्पॉर्टेंट का है। और एक और ऑप्शन अभी यहाँ पे आना बाकी है, जो कि आपको साइड में माइनस का साइन देखने को मिलेगा, जब भी आप कुछ इस तरीके से उसे जो स्लाइड करोगे। तो ये फीचर्स तो अभी आया नहीं है, लेकिन मैंने कल के वीडियो में आपको बताया था जो कि जल्द ही आ जाएगा। और भी बहुत सारे ऐसे छोटे मोटे अपडेट हैं जो कि अभी यहाँ पे अवेलेबल नहीं हुआ है, वो अभी इंटरनल टेस्टिंग में चल रहा है, बट आने वाले टाइम में वो आपको देखने को मिलेगा। चलिए मैं एक लुक आपको फिर से वो दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि नेविगेशन बार से रिलेटेड कुछ नया फीचर्स आने वाला है जो कि अभी इंटरनल टेस्टिंग में चल रहा है और ये 14 में आपको देखने को मिलेगा, जो कि स्पेशली टेप वगैरह में ज़्यादा काम करेगा, जहाँ पे आप तीनों बटन को अपने मर्जी के अनुसार कहीं पे भी जो अरेंज कर सकते हो। और ये सारे फीचर्स जो मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ ना, कल वाले वीडियो में मैंने आपको ऑलरेडी जो शो कर दिया था, आपने देख लिया है तो अच्छी बात है, अदरवाइज यहाँ पे आप कंटिन्यू कर सकते हो या वीडियो को छोड़ के जा सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये आपको शॉर्टकट का एक नया ऑप्शन देखने को मिलने वाला है साइड बार के अंदर, जो कि अभी सिर्फ ऑल ऐप्स का हमें ऑप्शन दिखाई देता है, लेकिन यहाँ पे शॉर्टकट का ऑप्शन अभी आया नहीं है, जो कि जल्द ही हमें देखने को मिलेगा। बाकी सिस्टम वाला तो मैंने आपको शो कर ही दिया है। एक आपको रीसेट का फीचर्स देखने को मिलने वाला है, जिसके हेल्प से आप विदाउट किसी एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल किए हुए उसके पहले स्टेज पे जा सकते हो। जैसे कि आपने कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड किया, उसे आप डे बाय डे अपडेट करते जा रहे हो, उसका साइज बढ़ता जा रहा है और आपको लगता है कि भाई पहला वाला जो अपडेट था फर्स्ट टाइम वाला वो आपके लिए परफेक्ट था, तो यहाँ से आप उसे रीसेट कर सकते हो ताकि वो पहले वाले पे जा सके। तो एक नया आपको ऑप्शन डेडिकेटेड मिल जाएगा जहाँ से आप रीसेट कर पाओगे। अनदर यहाँ पे परमिशन से रिलेटेड आपको चीज़ें मिलती है, जहाँ पे हर एक एप्लीकेशन को आप अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग परमिशन दे सकते हो। जैसे कि वॉल्यूम के लिए वन टाइम परमिशन हो या ऑलवेज हो, वैसे ही इंस्टॉल्ड ऐप का हो गया, उसके बाद स्क्रीन का, शॉर्टकट का, उसके बाद पॉपअप वगैरह का, हर एक चीज़ को आप अलग अलग है जो यहाँ पे दे सकते हो। साथ साथ एक और काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ऐड की गई है, वो है बैटरी सेविंग से रिलेटेड। पहले क्या होता था कि जब ये बैटरी लो होता तो बस एक बार साउंड करता और बैटरी लो हो जाता था आपका, और आपका जो बैटरी रेड हो जाता था। बट इस तरीके से आपको पॉपअप देखने को मिलेगा, उसमें आपका टाइम भी शो कर रहा है कि भाई अगर आप बैटरी सेविंग को ऑन करते हो तो कितना बैकअप आपका एक्सटेंड हो जाएगा। और ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, ऐसे कि आप सोचो कि भाई आपका फ़ोन का बैटरी लो है, आपको बैटरी की ज़रूरत है, लेकिन आपका लो हुआ और आपने सुना ही नहीं, देखा ही नहीं कि आपका बैटरी लो हो गया, और ऐसे में आपको काफ़ी ज़्यादा काम है और बैटरी खत्म होने की वजह से फ़ोन स्विच ऑफ हो जाता है, तो आपको बहुत गुस्सा आएगा और आपका काम नहीं हो पाएगा। लेकिन ये पॉपअप आ जाएगा तो आपको पता चल जाएगा भाई हाँ बैटरी लो है, मुझे सेविंग ऑन करना है ताकि मेरा काम हो और दिक्कत ना आए। तो काफ़ी अच्छा फीचर्स यहाँ पे ऐड किया गया है। अनदर ये है जो वाईफाई वाला चीज़, वो तो मैंने आपको यहाँ पे शो कर ही दिया है। बाकी ये आपका जीपीएस से रिलेटेड है, जिसमें आपको अलग अलग कलर देखने को मिलेंगे। पहले तो अभी आपको सिर्फ ग्रीन कलर देखने को मिलता है हर एक चीज़ के ऊपर, लेकिन यहाँ पे कैमरा में आपका येलो हो जाएगा, जीपीएस पे आपका है जो ब्लू हो जाएगा और माइक पे आपका रेड हो जाएगा। तो ये चीज़ भी यहाँ पे बदलाव किया गया है। और यहाँ पे आपको Launcher के अंदर भी छोटा मोटा चेंज देखने को मिलेगा, जिसके ऊपर मैंने कई बार वीडियो बनाकर दिया है आपको। जैसे कि आप देखोगे ये पॉपअप के रूप में आपको दिखाई दे रहा है, जो कि 100 जैसा फील देता है। और यहाँ पे सेट होम स्क्रीन पे आते हैं ना, तो इसका जो लुक है ना होम पेज का, ये भी बड़ा हो चुका है। जबकि अभी आप अपने फ़ोन में नॉर्मली चेक करोगे तो यहाँ पे छोटे छोटे आइकन दिखाई देते हैं। तो ऐसे कई सारे चेंज है जो कि आने वाले हैं और कुछ चेंज तो मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया है, जो कि I hope कि आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ Subscribe करिएगा, और ऐसे अपडेट आने वाले जो फीचर्स है ना उसके ऊपर मैं डेडिकेटेड वीडियो लेके आता रहूँगा। तो प्लीज़ यार बने रहिएगा और चैनल के सपोर्ट एंड ग्रो के लिए शेयर जरूर करें। और आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप कस्टम रोम ज़्यादा यूज करते हो, जो जो डिवाइस मेरे पास है उनके डिवाइस के यूजर्स आप रहे हो तो मेरा सेकंड channel Subscribe कर लेना, वहाँ पे मैं कस्टमर का वीडियो प्रोवाइड करता रहूँगा रेगुलर, और यहाँ पे आपको MIUI से रिलेटेड सारे अपडेट इन्फॉर्मेशन मिलते रहेंगे। So thanks for watching, bye bye.